दोस्तों, जीवन बीमा अभिकर्ताओं के लिए Management Course का यह तीसरा वीडियो मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। अब दोस्तों, अगर आप एक सफल अभिकर्ता बनना चाहते हैं तो इसके लिए आपके पास दो चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है। पहला चीज़, आपकी रणनीति क्या है, और दूसरा चीज़, आपका आपके कार्यों के लिए विश्लेषण क्या है। अगर यह दो चीज़ें अगर आप रेगुलर फॉलो करते हैं तो यकीन मानकर चलें आपको कोई भी पीछे नहीं कर सकता, आप अपने आप को खुद भी पीछे नहीं कर सकते हैं। तो मुझे यह लगता है कि एक जीवन बीमा अभिकर्ताओं के लिए यह दो चीज़ें बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं इन्हीं दो मुद्दों के ऊपर आपसे डिस्कस करने जा रहा हूं। हालांकि यह जो टॉपिक है सिर्फ इस वीडियो में समाप्त नहीं होगा, आने वाली कुछ वीडियोस में इसी टॉपिक के ऊपर चर्चा होती चली जाएगी। लेकिन यह जो वीडियो है यह आने वाली सभी वीडियोस का बेस है। यहाँ पर कुछ बेसिक्स जानकारी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, क्योंकि बिना इस बेसिक्स जानकारी के आप आगे के जो मैनेजमेंट है, अपने जीवन बीमा कारोबार का जो मैनेजमेंट है, वो आप नहीं कर पाएंगे। आप इस वीडियो के महत्व को इस चीज़ से आंकड़ा लगा सकते हैं कि देखिए, मुझे यह जो वीडियो है यह मुझे कल ही पोस्ट करनी थी, मतलब 10 मार्च को ही मैं इस वीडियो को पोस्ट करना चाह रहा था, लेकिन इस वीडियो को बनाने से पहले दो बार मैंने वीडियो को बनाया है और उसको डिलीट कर दिया है, और उसके बाद तब फाइनल वीडियो यह मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं कि जो यह निचोड़ जानकारी है मैं यह आप तक पहुंचा सकूं और आपका समय फालतू का नुकसान न हो। अच्छा, एक बात बताना और ज़रूरी समझता हूं। देखिए, अभी तक की जो दो वीडियो बनी है वह एक अभिकर्ता के पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को ध्यान में रखते हुए वह जानकारी दी गई है। अगर आप दो वीडियो को देखे होंगे तो आपको यह अंदाज़ा हो गया होगा। उसके पीछे सबसे बड़ी वजह यह थी कि एक अभिकर्ता की प्रोफेशनल लाइफ के कारण उसकी पर्सनल लाइफ पर इफेक्ट पड़ता है, पर्सनल लाइफ के कारण उसके प्रोफेशनल लाइफ पर इफेक्ट पड़ता है। लेकिन आज के बाद यह जो वीडियो मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं यह शुद्ध आपके प्रोफेशनल लाइफ से संबंधित होगी। आने वाली वीडियोस में जहां कहीं भी मुझे यह समझ में आएगा कि आपकी पर्सनल लाइफ की जानकारी भी शामिल करना है, तो अब वहीं पर मैं इस जानकारी को, मतलब आपके पर्सनल जानकारी, पर्सनल लाइफ की जो जानकारी है उसको शामिल करूंगा। तो चलिए अब मैं आपके विशेष समय को नष्ट न करते हुए इस जानकारी को शुरू करता हूं। लेकिन एक बार मैं फिर से आपसे कहूंगा, वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बेसिक्स जानकारी है, लेकिन अगर आप इस वीडियो को नहीं देखेंगे तो आने वाली जो वीडियो है उसमें जो जानकारी मैं आपको दूंगा वहां पर आपको दिक्कत होगी। तो जो भी 10-15 मिनट की यह वीडियो बनती है इसको जरूर ध्यान से देखें। चलिए अब इस जानकारी को मैं शुरू करता हूं। अब दोस्तों, यदि मैं आपसे यह पूछूं कि एक जीवन बीमा अभिकर्ता के ऊपर लायबिलिटीज कितने तरह की होती है तो आपका जवाब क्या होगा?
अब चूंकि अगर आप मेरे सामने होते तो शायद प्रश्न उत्तरी हो सकती थी, लेकिन अभी संभव नहीं है, तो चलिए मैं अपना दृष्टिकोण आपके सामने रखता हूं। मुझे लगता है कि एक जीवन बीमा अभिकर्ता को अपने पूरे जीवन काल में तीन तरह का कार्य करना होता है। अपने कारोबार को बेहतर बनाने के लिए आप जितने भी तरह के कार्य करते हैं, इन कार्यों को तीन श्रेणियों में आप बांट सकते हैं। पहला होता है, आप जब कारोबार करते हैं तो आपका कारोबार आपके न्यू बिजनेस से रिलेट करता है, या फिर पॉलिसी सर्विसिंग से रिलेट करता है, या फिर जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनसे रिलेट करता है। इन्हीं तीन कार्यों के इर्द गिर्द आपका सारा का सारा जो जीवन बीमा एजेंसी का कार्य है, इन्हीं तीन इकाइयों के अंदर रन करता रहता है। क्या आप मेरी बात से सहमत हैं? यदि हैं तो कमेंट करके बताइएगा। अब मेरा आपसे एक प्रश्न है। प्रश्न यह है कि आपको पता है कि यह तीन कार्य आपको करने हैं, तो इन तीन कार्यों को करने के लिए आपकी रणनीति क्या होती है? क्या आपने कभी अपने इन तीन कार्यों का विश्लेषण किया है? एक्चुअली होता क्या है कि जो एक सामान्य अभिकर्ता होता है, वह सामान्य अभिकर्ता अपना जो टारगेट सेट करता है या जो रणनीति बनाता है या जो विश्लेषण करता है, वह सारा का सारा उसको बाहर से दिया जाता है। बाहर से मतलब क्या है? आप अपने ब्रांच में चले जाते हैं, आपका ब्रांच मैनेजर या आपका एबीएम या आपकी विकास अधिकारी या या फिर अगर आप सीएलआईए से जुड़े हुए हैं, वह आपको बुलाते हैं और आपसे कहते हैं कि यार एक बात बताओ, इस महीने में तुम कितनी पॉलिसी बेचोगे? या फिर हो सकता है कि आपको एक हाल में अन्य एजेंटों के साथ बैठाया जाता है और वहाँ पर आपसे टारगेट पूछा जाता है और आप इतने ज़्यादा जोश में होते हैं कि आप टारगेट ले भी लेते हैं। मेहनत करते हैं, मेहनत करने के बाद आपको रिजल्ट भी मिलता है। ऐसा नहीं कि इसका रिजल्ट नहीं होता, रिजल्ट मिलता है। लेकिन आप खुद से पूछिए, क्या यह एक सही तरीका है? क्या आप इस तरीके से सफल हो सकते हैं? सपोज दैट कि आपके मोबाइल पर कॉल आना बंद हो जाए, मतलब आपका विकास अधिकारी फ़ोन न करे, आपकी ब्रांच से कोई फ़ोन न आए, तो क्या आप इतनी ही जिस तरह से कार्य कर रहे हैं, अगर आपका काम बहुत ज़्यादा बूम पर है तो क्या आपका कार्य भविष्य में भी इसी तरह से बूम पर होता रहेगा? दोस्तों, जीवन बीमा अभिकर्ता के जीवन में दूसरी एक महत्वपूर्ण घटना घटित होती है और वह यह होती है कि वह हमेशा अपने आप को दूसरे बेहतर एजेंटों से कंपेयर करता रहता है। और मुझे लगता है कि ऐसा अगर आप करते हैं तो नहीं करना चाहिए, क्योंकि देखिए, हर एक जीवन बीमा अभिकर्ता की परिस्थिति अलग है, उसकी इकोनॉमिकल कंडीशन अलग है, कार्य करने का तरीका अलग है, सब कुछ अलग है, आपसे बिल्कुल अलग है। तो आप किसी दूसरे से अपने आप को कंपेयर मत कीजिए, अगर करते हैं तो मत कीजिए। कंपेयर अगर करना है तो खुद से कीजिए। आने वाली वीडियोस में ये चीज़ें बहुत ज़्यादा क्लियर होती चली जाएंगी और उसके बहुत ज़्यादा फायदे आपको मिलेंगे। और दूसरी चीज़ क्या है? दूसरी चीज़ यह है कि बहुत सारे अभिकर्ता ऐसे हैं जो दूसरे के कंधे पर बंदूक रखकर और गोली चलाना चाहते हैं, या उनको उसमें सुविधा नज़र आती है। मैं अपनी बात को सरल शब्दों में रखता हूँ।
अब जैसे मान लीजिए आपको अपना प्रपोजल फॉर्म पास कराना है या पॉलिसी नंबर अलॉट कराना है या आपको पॉलिसी का रिवाइवल कराना है या सपोज दैट डेथ क्लेम हो गया, डेथ क्लेम दिलाना है। आप यह उम्मीद करते हैं कि आपका विकास अधिकारी या फिर CLIA या कोई और आपके ऑफिस का जो कार्य है वो कोई और कर दे। दोस्तों, अगर आप वास्तव में सफल होना चाहते हैं ना, तो मेरा कहना यह होगा कि जब तक आपको पूरी जानकारी नहीं हो जाती है, हर टेबल की पूरी जानकारी नहीं हो जाती है, तब तक आप अपने कार्यों को किसी को मत दीजिए। आप सपोर्ट लीजिए। जैसे अगर आपको प्रपोजल फॉर्म भरने नहीं आता है तो आप प्रपोजल फॉर्म को अपने से भरिए, विकास अधिकारी से चेक कराइए, जो गलती है वो पता कीजिए, फिर से अपने से फॉर्म भरिए। अपने से फॉर्म भरना बहुत जरूरी है। अगर सपोज दैट कि आपको पॉलिसी रिवाइवल कराना है तो आप किसी को देकर मत कराइए। ठीक है, शुरुआती दौर में आपको दिक्कत होगी, मैं मानता हूं, लेकिन जब तक वह जानकारी आपके पास नहीं होगी तब तक आप सक्सेस होने का सपना तो छोड़ ही दीजिए। सक्सेस होने के लिए आपको हर टेबल की जानकारी होनी चाहिए, फॉर्म कैसे भरे जाते हैं यह पता होना चाहिए, प्रोसेस जो है वो प्रोसेस आपको पता होना चाहिए। अब दोस्तों, यदि आप चाहें तो हमारा चैनल इसके लिए आपकी मदद कर सकता है। मैं थोड़ी सी जानकारी वहां पर आपको दे देता हूं। जैसे अगर आप चाहते हैं डेथ क्लेम की जानकारी लेना, अब इसके लिए आप हमारे चैनल पर आइए और प्ले लिस्ट को ऑन कर लीजिए। और प्ले लिस्ट में देखिए, यह जितने भी बीप करते हुए रेक्टेंगल्स आपको दिखाई दे रहे हैं, यह जो जानकारी है एक नए अभिकर्ता के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। चाहे आपको डेथ क्लेम से संबंधित जानकारी लेनी हो, चाहे प्रपोजल फॉर्म अगर आपको भरने नहीं आता है कैसे भरा जाता है उसकी जानकारी लेनी हो, या फिर जैसे अगर आप नए अभिकर्ता हैं और आप क्लब मेंबर नहीं हो पा रहे हैं तो देखिए क्लब मेंबर की जानकारी देने के लिए बिल्कुल लास्ट की वीडियो पड़ी है, आपको इस वीडियो को देखना चाहिए। और अगर मान लीजिए कि आप लंबे समय से कार्य कर रहे हैं और आपका कारोबार बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ रहा है, तो देखिए इस समय जो यह ब्लिंक करता हुआ आपको वर्गाकार एरिया दिखाई दे रहा है, आपको ये जो प्लेलिस्ट है इस प्लेलिस्ट को ज़रूर देखना चाहिए। इसमें जो जानकारी है ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जानकारी है, यह जानकारी आपके पास होनी चाहिए। और यह जानकारी जब आप अपने कस्टमर से आप डिस्कस करते हैं तो इसका बेनिफिट आपको होता है। बहरहाल चलिए अब हम फिर से अपने टॉपिक पर लौटते हैं। अब दोस्तों, अगर आपने यह तय कर लिया है कि हाँ हमको सक्सेस होना है और इस Management Course के अंदर आना है, तो फिर आपको पांच चीज़ों को अप्लाई करना पड़ेगा। यह पांच चीज़ें क्या हैं? पांच चीज़ें यह हैं कि सबसे पहले आपको यह Analysis करना होगा कि आप अभी तक क्या किए हैं और आपको भविष्य में क्या करना है। इसके बाद आपका टारगेट क्या है। अब टारगेट का मतलब यह नहीं है कि नए, मैं बात नए बीमे से कर रहा हूं। देखिए होता क्या है कि अधिकतम अभिकर्ता के दिमाग में जब लक्ष्य की बात आती है या कहीं कोई टारगेट सेट करने की बात आती है तो उसका दिमाग जाकर सिर्फ एक जगह पिन होता है कि हमको सिर्फ नए बीमे पर काम करना है।
नया बीमा बहुत अच्छा है, नए बीमे से ही आपकी ग्रोथ होगी, यह बिल्कुल सत्य है। लेकिन अगर आपकी पुरानी पॉलिसियां टूटती चली जाएंगी, बिखरती चली जाएंगी, तो फिर आप अपने जीवन बीमा की एजेंसी में कभी भी सक्सेस नहीं हो सकते हैं। तो आप टारगेटिंग क्या करना चाहते हैं? इसके बाद आपने जो भी टारगेटिंग किया, चाहे जैसे मान लीजिए कि आपने ये तय किया कि भाई मेरे को इस महीने में 20 पॉलिसी करनी है या 25 पॉलिसी करनी है या 30 पॉलिसी करनी है, तो आपने टारगेट तो कर लिया 25 पॉलिसी करनी है, तो इसकी रणनीति क्या है, किस रणनीति के तहत आप इस पॉलिसी को करेंगे, कैसे करेंगे? मान लीजिए आपने जब विश्लेषण किया तो आपने यह पाया कि आपने जितनी भी पॉलिसियां बेची थी उसमें 70 पॉलिसी आपकी लैप्स पड़ी हुई है, जिसकी वजह से कि आपका क्लब मेंबर क्लियर नहीं हो पा रहा है। तो क्या आपने यह टारगेट किया है कि 70 पॉलिसियों में से मैं अपनी ओर से कोशिश करूंगा कि इस महीने में 10 पॉलिसी इन्फोर्स करा दूं? क्या मैं यह कोशिश करूंगा कि इस महीने में कोई भी एक पॉलिसी लैप्स नहीं होनी चाहिए? क्या इस तरह का कुछ आपने टारगेट किया है? मुझे लगता है कि बहुत कम ही अभिकर्ता ऐसे होते हैं जो जो इस तरह की टारगेटिंग करते हैं। क्या आपको नहीं लगता है कि ऐसा टारगेट बनाना चाहिए, ऐसे लक्ष्य को निर्धारित करना चाहिए? जब आपने लक्ष्य निर्धारित कर दिया तो उसके बाद फिर उसकी रणनीति क्या है? भाई कैसे बीमा बेचेंगे, तीस पॉलिसी करना है, कैसे करेंगे? अगर सत्तर पॉलिसी लैप्स है, दस पॉलिसी आपको रिवाइव करानी है, ये कैसे कराएंगे, इसकी रणनीति क्या है? अब अगर मान लीजिए कि आपने रणनीति बना दी कि मुझे इस रणनीति के तहत काम करना है, जैसे फॉर एग्जांपल आपने ये सोचा कि चलो यार मेरे जो प्रॉस्पेक्ट की लिस्ट है, इस प्रॉस्पेक्ट की लिस्ट में दस लोग ऐसे हैं जिनके घर में छोटी बच्चियां हैं, तो मैं उनको जो है कन्यादान पॉलिसी की बातचीत करूंगा या प्रॉपर्टी प्लानिंग की बात करूंगा। तो इस तरह से जो भी आपने रणनीति बनाई उस रणनीति के लिए अब आपको एक्ट करना होगा, एक्शन में आना होगा। ऐसा नहीं कि आप घर में बैठ के और सिर्फ रणनीति बना रहे हैं, आप विश्लेषण कर रहे हैं, उससे सक्सेस मिलने वाली नहीं है मेरे भाई। और जब आप एक्ट करते हैं तो उसका फिर रिजल्ट आपको क्या मिलता है, आपको इसका फिर जो है रिजल्ट के ऊपर ध्यान से उसकी जांच करनी होगी। और जब आप रिजल्ट देख लेते हैं तो फिर से यह सर्किल घूम जाएगा, फिर से आपको आना है या आपने जो रिजल्ट पाया, क्या रिजल्ट आपका अच्छा है, अगर अच्छा है तो इसमें और बेहतर क्या किया जा सकता है। मान लीजिए रिजल्ट आपका आपकी आशा के अनुरूप नहीं आया, आपने जितना सोचा था उस तरह का रिजल्ट आपको नहीं मिल पाता है, तो फिर अब आपको विश्लेषण करना होगा कि हमने गलती कहां कहां की है, और फिर यह सर्किल घूम जाएगा। लेकिन दोस्तों यह इतना आसान नहीं है। मुझको मैंने बहुत क्या है जो भी एक दो मिनट लगा हो, चूंकि रिकॉर्डिंग कर रहा हूं तो मेरे को टाइमिंग का आइडिया नहीं मिल रहा है, तो जो भी एक समय लगा हो इस छोटे से समय में मैंने आपसे बोल दिया। लेकिन सिर्फ ये जो पांच चीज़ें हैं ना, इन पांच चीज़ों को मेंटेन करने के लिए, मतलब आप एक सामान्य रूप से अपने जीवन में प्रतिदिन आप इन चीज़ों को फॉलो अप कर सकें, इसके लिए कम से कम भी आपको छः महीने से साल भर का समय लगेगा। मैं इस, मैं इस चीज़ की गारंटी लेता हूं। अब इन चीज़ों को हम आगे अप्लाई कैसे करेंगे, इसकी जानकारी अब जो नेक्स्ट वीडियोस आएगी हम उसमें डिस्कस करेंगे। क्योंकि मैं यहाँ पर सिर्फ बेसिस की बात मैं कर रहा हूँ, तो अब मैं चलता हूँ नेक्स्ट टॉपिक की ओर। नेक्स्ट टॉपिक क्या कहता है कि अगर आप इस तरह की जो रणनीति है या फिर यह जो मेथड है, अगर आप इस मेथड को अपनाना चाहते हैं तो इसके लिए ज़रूरत होगी आपको चार प्रकार के register की। चार प्रकार का register क्या है? चार प्रकार का register होता है। सबसे पहला register होता है जिसमें कि आप अपने सालाना रिकॉर्ड को मेंटेन करते हैं। दूसरा होगा जिसमें आप अपने मंथली रिकॉर्ड को मेंटेन करेंगे। तीसरा होगा जिसमें आप अपने वीकली रिकॉर्ड को मेंटेन करेंगे और चौथा होगा जिसमें आप अपने डेली रिकॉर्ड को मेंटेन करेंगे। अब देखिए, यहां पर दो चीजें हैं। अगर आपको टारगेट सेट करना है, अपने लक्ष्य को निर्धारित करना है, ऐसी कंडीशन में यह जो सर्कल है अप टू डाउन जाएगा। अप टू डाउन से मतलब क्या है? सबसे पहले आपको अपने साल के लक्ष्य को निर्धारित करना होगा, अपना टारगेट जो है साल का निर्धारित करना पड़ेगा। उसके बाद फिर मंथली, फिर वीकली और उसके बाद तो फिर डेली। लेकिन अगर आपको विश्लेषण करना है तो वो डाउन टू अप जाएगा। मतलब आपने लक्ष्य निर्धारित कर लिया कि मुझको इतनी पॉलिसी सेल करनी है, आ, मैं अपनी मेरे पास इतनी पॉलिसियां लैप्स हैं तो इस साल में मैं इतनी पॉलिसियों को रिवाइव करा लूँगा, या मेरे ऊपर इतना कर्जा है मैं इस कर्जे को छः महीने या सात महीने के अंदर मैं उतार दूंगा, मैं इतना बेनिफिट कमाऊंगा, या आपने कोई ऐसा सपना देखा कि चलो यार मेरे को इस साल क्या है फोर व्हीलर लेना है। तो इस तरह के जो भी टारगेट हैं, ये टारगेट आपको अप टू डाउन तय करना है। सबसे पहले सालाना रिकॉर्ड में अपने इस जो टारगेट है आप इसको दर्ज कीजिए, उसको फिर मंथ वाइज डिवाइड कीजिए, वीकली डिवाइड कीजिए और फिर डेली वो कीजिए। अब हो सकता है कि आपके मन में यह हो कि एक ही बात को मैं चार register में क्यों लिखूंगा। दोस्त, अगर आप नहीं लिखेंगे तो ये जो मैनेजमेंट वाला कोर्स है आपके लिए किसी काम का नहीं होगा। तो ये लिखना तो पड़ेगा अगर वास्तव में आप सक्सेस होना चाहते हैं और अपने आप को मैनेज करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको इस रास्ते पर चलना पड़ेगा। एक बहुत छोटी सी बात मैं आपसे बताना चाहता हूं। देखिए, अगर आप पुराने एजेंट हैं तो आपने यह देखा होगा कि आप ब्रांच में अपना पॉलिसी नंबर लेकर जाते थे ब्रांच के अंदर, और ब्रांच में आप बोलते थे कि भाई इस पॉलिसी नंबर का आप डॉकेट मेरे को दे दो। वो डॉकेट रूम में जो रहने वाला व्यक्ति था वो कितने, उसको कितना देर लगता था आपका डॉक्यूमेंट देने में, कितना टाइम लगता था? मुझे लगता है अधिक से अधिक दो से तीन मिनट। और डॉकेट रूम के अंदर कितने सारे जो पॉलिसियों के डॉकेट होते थे, कितने सारे होते थे, उसको कहते हैं मैनेजमेंट सिस्टम। तो अगर आपको अपने लाइफ में भी मैनेजमेंट सिस्टम को अप्लाई करना है तो इन सभी चीज़ों को फॉलो अप करना ही पड़ेगा, इसका कोई दूसरा रास्ता नहीं है। शुरुआत में यह दिक्कत भरा है, मैं आपसे पहली वीडियो से बोल रहा हूं, लेकिन अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो यह आपके इतने सारे टाइम को बचाएगा कि आप बाद में खुद कहेंगे कि काश मैं इस चीज़ को पहले शुरू कर लिया होता। अब दोस्तों, मैं आपको आज एक होमवर्क देना चाहता हूं और यह होमवर्क बहुत ज़रूरी है और मैं चाहूँगा कि इस होमवर्क को जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप कंप्लीट करें। होमवर्क क्या है, सबसे पहले मैं आपको यह बता देता हूं। देखिए, आपको तीन तरह के काम करने होते हैं, new business related, policy servicing related और जो भी डॉक्यूमेंट है, क्लाइंट के डॉक्यूमेंट या LIC ऑफिस से डॉक्यूमेंट लेना देना, ये तीन तरह के मूल कार्य करने होते हैं। तो आज जब आप इस वीडियो को समाप्त कर लेते हैं तो समाप्त करने के बाद आप एक कोई भी कॉपी, रफ कॉपी ले लीजिए, कोई भी कॉपी ले लीजिए, ये register को मत छूइएगा। सबसे पहले आप एक कॉपी का कोई सादा पेज ओपन कर लीजिए और उसमें शुरू कीजिए लिखना क्या कि अभी आज की डेट में आपके पास कितने प्रपोजल फॉर्म्स पड़े हुए हैं। प्रपोजल फॉर्म का मतलब वह फॉर्म जो आपने भर दिया है। इसके बाद मान लीजिए आप सर्वे करते हैं तो सर्वे सर्वे फॉर्म के ऊपर निश्चित रूप से आपने काम किया होगा। तो अगर आप सर्वे करते हैं तो सर्वे के जो सर्वे में फॉर्म भरे हुए हैं, कितने प्रॉस्पेक्ट आपको सर्वे फॉर्म के जरिए मिले हैं, आप उसको नोट कीजिए। अब हो सकता है कि हमारे कुछ मित्र यह न समझ पा रहे हों कि यह सर्वे फॉर्म क्या है, तो दोस्तों मैं इसको दिखा देता हूं। देखिए, आप YouTube के ऊपर जाइएगा, LIC new survey form by Ritesh LIC advisor लिखकर सर्च कीजिएगा, यह एक वीडियो मिल जाएगी। आप इस पूरी वीडियो को देखिएगा, इसमें सर्वे फॉर्म के विषय में विस्तार से बताया गया है। आप उस सर्वे फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट करा के उपयोग कर सकते हैं अगर आपको नहीं पता है तब। अब जैसे मान लीजिए कि आपने सर्वे फॉर्म पर काम किया है तो आपके कितने सर्वे फॉर्म भरे हुए हैं, आपको इसको देखना होगा। इसके बाद अगर आपने लीड जनरेटर फॉर्म बनवाया है और आप उसका उपयोग कर रहे हैं तो आपके लीड जनरेटर फॉर्म में कितने डाटा आपको मिले हैं, आप उसको नोट कीजिए। यहाँ भी हो सकता है कि हमारे कुछ मित्र या न, नहीं समझ पा रहे हो कि लीड जनरेटर फॉर्म क्या होता है, तो आइए मैं इसको भी दिखा देता हूँ शॉर्ट में। तो देखिए, आप YouTube पर चले जाइएगा और YouTube के सर्च बॉक्स में एट द रेट insurance और नीचे जो लाइन होती है और हैंड लिखकर सर्च कीजिएगा। देखिए, इस समय स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। तो जैसे ही आप सर्च करेंगे, ये जो हमारा चैनल है यह ओपन हो जाएगा, insurance हैंड के नाम से है। चाहें तो आप इसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो यहाँ पर है क्या, देखिए प्ले लिस्ट में आप चले आइए इस चैनल पर और यहाँ पर देखिए यह वीडियो है, इसमें लीड जनरेटर फॉर्म के विषय में बताया गया है, आप इसको भी देखकर जानकारी ले सकते हैं। चलिए अब फिर से हम चलते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। अब देखिए, आपने अगर लीड जनरेटर पर काम किया, लीड जनरेटर फॉर्म पर अगर आपने काम किया हुआ है तो आप ये लिखिए कि कितने लीड जनरेटर फॉर्म के जरिए आपको लीड मिली हुई है। इसके बाद प्रॉस्पेक्ट्स आपके पास कितने हैं, मतलब आपकी प्रॉस्पेक्ट लिस्ट में कितने लोग हैं। इसके बाद आपने कितने सपोर्टर तैयार किए हुए हैं, मतलब होता है ना कि आपने किसी से बात कर लिया कि भाई मेरे को बीमा करा दो, मैं तुमको यह दे दूंगा। इसके विषय में भी बहुत सारी जानकारी मैंने अपने चैनल पर दी हुई है, तो अब उस ओर मैं नहीं जाता हूं। तो आपने कितने सपोर्टर तैयार किए हैं, दो हैं, चार हैं, पांच हैं, उसको भी आप एक register में, मतलब वो जो पेज पे लिख रहे हैं वहां पर लिखिए। अब इसके बाद पॉलिसी सर्विसिंग के नोट्स आपको लिखने हैं। पॉलिसी सर्विसिंग नोट्स में क्या लिखना होगा, देखिए एक एक छोटी से छोटी चीज आपको नोट करना है। अगर मैनेजमेंट सिस्टम में आप आना चाहते हैं तो इन चीजों को आप इग्नोर नहीं करेंगे। सबसे पहले आपके पास कितनी पॉलिसी है जो इनफोर्स कंडीशन में है, कितनी पॉलिसियां हैं जो आज की डेट में लैप्स हो, लैप्स हो चुकी हैं, कितनी ऐसी पॉलिसियां हैं जो रिवाइव होने के लिए तैयार हैं, रिवाइवल फॉर्म आपको मिल चुका है, आपके पास प्रीमियम पड़ा हुआ है, और बस उसको रिवाइव कराना है। लोन के फॉर्म्स कितने हैं, मतलब कुछ लोग ऐसे होंगे ना कि वो आपसे बोले होंगे सर जी मेरे को लोन दिला दो, तो कितने ऐसे लोन के फॉर्म हैं जिसकी जिसके लिए आपको काम करना है, मतलब उस कस्टमर को लोन दिलवाना है। इसके बाद अगर आपके पास मैच्योरिटी क्लेम का फॉर्म भरा हुआ है, मतलब मैच्योरिटी क्लेम करना है, तो ऐसे कितने काम हैं जो आपके पास पड़े हुए हैं अभी ब्रांच में जमा करना है। एसबी पेमेंट्स अभी तक आज की डेट में जब आप हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं, आज की डेट तक कितनी पॉलिसियों के एसबी पेमेंट्स बचे हुए हैं जिसको कि आपको दिलवाना था, आपने अभी तक नहीं दिलवाया है। इसके बाद पॉलिसी अंडर लोन, आपने आप अभी तक जितनी भी पॉलिसियां सेल की हुई हैं उसमें कितनी ऐसी पॉलिसी हैं जिस पर कि लोन चल रहा है। इसके बाद फिर उसी कागज़ में आप यह नोट कीजिए कि आज की डेट में कितने ऐसे डेथ क्लेम हैं जो प्रोसेस में हैं या डेथ क्लेम हुआ है और उसका रिकॉर्ड आप कलेक्ट कर रहे हैं। इसके बाद अगला टॉपिक आपको नोट करना है कि आपने नेफ्ट फॉर्म कितने भरे हुए हैं। नेफ्ट फॉर्म भरकर आपके बैग में कितने ऐसे फॉर्म हैं जिसको कि आपको LIC ऑफिस में जमा करना है लेकिन आपने जमा नहीं किया है, ऐसे फॉर्म कितने हैं। इसके बाद एड्रेस चेंज करने के लिए कितने फॉर्म आपके पास पड़े हुए हैं, कितने एप्लीकेशन हैं। मॉड चेंज करने के लिए कितने एप्लीकेशन हैं, नॉमिनी चेंज करने के लिए कितने एप्लीकेशन आपके पास पड़े हुए हैं। ये बताए बाकायदा नंबरिंग में आपको किसी न किसी कागज़ पर नोट करना होगा और इसको आज के आज आपको नोट कर लेना चाहिए। अब बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स की। तो डॉक्यूमेंट्स में है क्या, आपके पास अभी तक कितनी पॉलिसी की रसीदें पड़ी हुई हैं। आप इस नंबर को नोट मत कीजिए, लेकिन उन सारी की सारी रसीदियों को रसीदों को खोजिए और खोज खोज कर इकट्ठा करके अपने बैग में रख लीजिए। इसके बाद आपके पास कितने पॉलिसी बॉन्ड हैं जो अभी आपके पास पड़े हैं, कस्टमर को देने हैं या LIC ऑफिस में ले जाने हैं। तो अगर आपके पास पॉलिसी बॉन्ड पड़े हुए हैं तो एक अलग से register बनाइएगा और उस register में जितने भी पॉलिसी नंबर वगैरह हैं उनको आपको नोट कर लेना चाहिए कि ये पॉलिसी नंबर इस डेट में हमको मिला हुआ है, इस काम से मिला है। आने वाले वीडियोस में मैं इसको बताऊंगा कैसे इसको मैनेज करना है, तो इसको इस रिकॉर्ड को नोट कर लेना चाहिए आपको। इसके बाद अदर डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से हैं, किसके किसके हैं। जैसे मान लीजिए आपने पॉलिसी सेल करने के लिए किसी कस्टमर का स्कूल सर्टिफिकेट लिया या आधार कार्ड लिया है, पैन कार्ड लिया हुआ है, तो ऐसे दस्तावेज कितने हैं आपके पास। और देखिए इसको भी आपको क्या करना है, अपने बैग में रख लेना है, लेकिन रखने से पहले हर जितने भी इस तरह के अदर डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी एचडी क्वालिटी की फ़ोटो खींचकर आप अपने मोबाइल में रख लीजिएगा, क्योंकि यह क्या करना है इसको हम अपनी आने वाली वीडियोस में हम डिस्कस करेंगे। अब देखिए, अब कुछ और चीज़ें नोट करनी है और वह भी बहुत ज़रूरी है। पहला चीज़, आपके ऊपर प्रीमियम का लोड कितना है।
देखिए, मैं जानता हूँ हर अभिकर्ता के पास कुछ न कुछ बर्डन तो होती है। अब बहुत ज़्यादा हम ये पब्लिक प्लेटफॉर्म पर नहीं कह सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अगर इस दलदल से निकलना है ना, तो आपको ये पत, ये नोट करना होगा कितना अमाउंट इस तरह का आपके पास है जो कि आपको जमा करना है, प्रीमियम लोड क्या है। उम्मीद करता हूं कि आप समझ रहे होंगे। इसके बाद अदर लोन क्या है, क्या आपने कहीं मार्केट से भी किसी तरह का पैसा लिया हुआ है, किसी भी काम के लिए लिया हो, चाहे पॉलिसी चालू कराने के लिए, किसी चीज़ के लिए लिया हो, क्या ऐसा कोई सरदर्द आपके पास है? तो उसको नोट कीजिए कि इतने पैसे का सरदर्द मेरे ऊपर है। इसके बाद आप, आप जब काम करते हैं फील्ड में, तो एक महीने में आपके ऊपर जो पेट्रोल का खर्च या जो भी गाड़ी आप रखते हैं, जो गाड़ी यूज करते हैं, उसके सर्विसिंग का खर्च टोटल मिलाकर कितना आता है, आप उसको नोट कीजिए। इसके बाद आपके पॉकेट मनी का खर्च क्या है, एक महीने में आपकी आपके पॉकेट से, भाई बाजार में आप जाते हैं, चाय है, बिस्किट है, वगैरह वगैरह चीज़ें खर्च होती हैं, और ये एजेंसी का पार्ट ऑफ लाइफ है, ये करना पड़ता है, हर अभिकर्ता को करना पड़ता है। लेकिन ये नोट होना चाहिए कि कितने पैसे लगभग आपके खर्च होते हैं। एक औसतन अनुमान तो आपको एक जगह नोट करना होगा। अब आप इसको नोट कर लेते हैं। इसके बाद आपको यह नोट करना होगा कि आपके ऊपर आपके फैमिली के एक्सपेंसेस कितने हैं। महीने में फैमिली में बच्चों की फीस हो गई, कपड़े लत्ते हो गए, घर के सामान हो गए, इन सभी चीज़ों में औसतन कितना पैसा खर्च हो जाता है। तो इन सभी चीज़ों को आप आज की आज नोट करके ज़रूर रख लें। और मैं चाहूँगा वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप हमें ज़रूर बताइएगा क्या आप इस नोट को तैयार कर रहे हैं या नहीं तैयार कर रहे हैं। क्योंकि एक चीज़ सच मान के चलिए, मैंने जितनी भी चीज़ें आपको बताई हैं, अगर आप इसको आज की आज नोट करके रख लेते हैं तो कल जो वीडियो मैं पोस्ट करूंगा वह वीडियो आपके लिए काफ़ी आसान हो जाएगी। और ये जो मैनेजमेंट का सिस्टम है ना, इसका पहला स्टेप बनाना आप शुरू कर देंगे। चलिए अब दोस्तों मैं अपनी इस वीडियो को समाप्त करता हूं। उम्मीद करता हूं कि वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए उपयोगी रही होगी। वीडियो कैसी लगी है, मैं दिल से कहता हूं कि आपके कमेंट को मैं रेगुलर फॉलो करता हूं और आ, मेरी कोशिश यह होती है कि अगर आप हमें कमेंट कर रहे हैं तो आप भी मानेंगे कि मैं आपके कमेंट की रिप्लाई भी करता हूं। तो ज़रूर मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार है और आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, वह भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि उससे ये आभास होता है कि वास्तव में आप हमारी वीडियो को कितना पसंद कर रहे हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यह एक महत्वपूर्ण जानकारी है, आप तक पहुंचनी चाहिए। और अगर आप सब्सक्राइब कर लेते हैं और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर लेते हैं तो जैसे ही चैनल पर वीडियो पोस्ट होती है तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाता है, जिससे कि आप हमारी वीडियो को मिस नहीं करते हैं। चलिए अब मैं अपनी इस वीडियो को समाप्त करता हूं। आपने अपना कीमती समय दिया, इसके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूं। धन्यवाद। Thank you very much.